रूस के राश्पती ब्लादिमिर पुतिन और नौर्थ कोरिया के ताना शाह किम जॉंग उनकी जुगलबंदी देखने को मिली है ब्लादिमिर पुतिन ने किम जॉंग उनको एक कार गिफ्ट की है जिसके बाद दोनों उसमें एक साथ सफर करते हुए नजर आए यह तस्वीरे जो बाइडन को परिशान करने वाली है एक तरफ सूपर पावर अमेरिका है तो वहीं दूसरी तरफ रूस करीब सबाद दो साल पहले जब रूस और यूक्रेन का युद्ध शुरू हुआ यूक्रेन को अमेरिका और नाटो देशों की मदद मिली जिससे ये युद्ध अभी तक खत्म नहीं हुआ रूस के राश्पती पुतिन अमेरिका की चेतावनी के बाद भी जुके नहीं पुतिन भी अमेरिका को समय समय पर आँख दिखाते रहे अब कोरिया से आई एक तस्वीर ने अमेरिका की राश्पती जो बाइडन की नी दुडा दिये पुतिन 19 जून को उत्तर कोरिया के दोरे पर पहुंचे जहां उत्तर कोरिया के ताना शाह किम जोंग उनके साथ उनकी गजब की जुगल बंदी देखने को भी इतना ही नहीं दोनों देशों की करीबी की दुनिया भर में बाते हो रही है पुतिन ने अपने दवरे पर किम जोंग को ओरस्तीनेट लिमूजिन कार गिफ्ट की दोनों कार में बैठे और पुतिन खुद ड्राइविंग सीड पर बैठे उनोंने किम जोंग उनको कार में घुमाया इस दोरान दोनों ने ताओं को हसते और बात करते वे दिखा जा सकता है यही वीडियो जो बाइडन को परिशान करने वाला जो कार फुतिन ने किम जोंग को गिफ्ट की उसे रॉल्स रॉयस की कौपी कह जा रहा है यह कार बहद ही खास है क्योंकि यह मेहज एक कार नहीं बलकि समय पर यह बंकर का भी काम करती है फुतिन की निर्देश पर ही इस कार को बनाया गया है कार पूरी तरह से बुलेट प्रूफ है दावा है कि इस पर बम और गोली का असर नहीं पढ़ता इमर्जंसी के लिए इसमें ऑक्सुजन सप्लाई सिस्टम भी है इतना ही नहीं पुतिन के किफ्ट देने के बाद किम जुंग भी कहा चैन से बैठने वाले थी उन्होंने पुतिन को दो कुत्ते रिटर्न गिफ्ट के तौर पर दी ये खास शिकारी कुत्ते हैं जो खास भुंकसन ब्रीट के हैं और ये सिर्फ उतरी कोरिया में ही पाये जाते हैं जब पुतिन उतर कोरिया पहुँचे तो खुद किम जुंग उनके स्वागत के लिए एरपोर्ट पर पहुँचे और पुतिन का गर्म जूशी से स्वागत किया पुतिन के लिए एरपोर्ट पर रेट कार्पिट बिछाएगे 1970 के दर्शक के बाद से उतर कोरिया हत्यारों का बड़ा सोदागर बन कर उभरा है साल 2006 में सैक्त राश्ट ने उतर कोरिया पर हत्यारों के बेचने पर पाबन्दी लगा दिथ हाला कि इसके बाद में उतर कोरिया हत्यार बेच रहा है कुछ सालों में उतर कोरिया रूस के बीच सेन दोस्ती अच्छी खासी बढ़ी है अमेरिका का दावा है कि सितंबर 2022 में उतरकूरिया ने रूस को भारी मात्रा में तोप और गूला बारू सप्लाई किया जब रूस और यूक्रेन का युद्ध शुरू हुआ तब किसी को इस बात का इल्म नहीं था कि युद्ध जादा दिनों तक चलेगा यूक्रेन की हार तय मानी जा रही थी लेकिन अमेरिका और नाटो देशों के समर्थन से यूक्रेन को समय समय पर हत्यार मिलते गए और यूक्रेन ने रूस के सैनिकों के सामने मुश्किली खड़ी गए उसके बाद से अमेरिका ने रूस पर तरह तरह के प्रतिबंध लगा र रूस यूक्रेन युद्ध से जहाँ दोनों देशों के रिष्टे रसातल पर पहुंचे तो अहीं रूस चीन और उत्तर कूरिया से करीबी बढ़ाता रहा अमेरिका के दुश्मन देशों की लिस्ट में उत्तर कूरिया का नाम भी आता है क्योंकि किम जूंग समय समय पर मिसा